बंगाल की खाड़ी में नया सिस्टम, मध्य भारत में सक्रिय मानसून, कई राज्यों में भारी बारिश। इस सप्ताहांत के आसपास बंगाल की खाड़ी बीओबी पर एक ताज़ा चक्रवाती परिसंचरण बनने की संभावना है। पिछली दो मौसम प्रणालियों के विपरीत, जिन्होंने पूर्वी और उत्तरी भागों में मानसूनी बारिश को सक्रिय किया, यह नई प्रणाली मौसम की गतिविधियों, बारिश, आंधी, तेज हवाएँ, बिजली चमकना को देश के मध्य भागों तक ले जाएगी। पूर्वी तट से लेकर पश्चिमी तट तक मध्य राज्यों के बड़े हिस्से में अच्छी बारिश होने की संभावना है। इस महीने के आखिरी सप्ताह में मौसम की हलचल करीब छह माइनस सात दिनों तक रह सकती है। 20 सितंबर से पूर्व पश्चिम ट्रफ बनने की संभावना। 20 सितंबर तक बीच बंगाल की खाड़ी में एक व्यापक पूर्व पश्चिम ट्रफ बनने की संभावना है। ये ट्रफ अगले दिन चक्रवातीय परिसंचरण cyclonic circulation में बदल सकता है। परिसंचरण 22 सितंबर को और अधिक व्यवस्थित हो जाएगा और तट के करीब आ जाएगा। वहीं 23 सितंबर को एक निम्न दबाव क्षेत्र बनने की संभावना है, जो अगले दिन 24 सितंबर को जमीन की तरफ चलेगा। यह मौसम प्रणाली पश्चिम दिशा की ओर बढ़ेगी और ओडिशा तट से लेकर गुजरात और कोंकण तक के बड़े हिस्से को पार करेगी। 21 सितंबर से बारिश की शुरुआत। मौसम की गतिविधियां 21 सितंबर से शुरू होंगी और 22-23 सितंबर को इनकी तीव्रता और दायरा बढ़ेगा। 24 और 25 सितंबर को बारिश की गति बढ़ेगी और इसका प्रभाव अधिक क्षेत्रों में फैल जाएगा। 26 और 27 सितंबर तक बारिश और भी अधिक तीव्र होगी और इसका कवरेज बढ़ेगा, जिससे मौसम की स्थिति वीकेंड से पहले ही काफ़ी बदल जाएगी। इन सात राज्यों में बारिश मौसम मॉडल की सटीकता चार माइनस पाँच दिनों के बाद कम हो जाती है, इसलिए मौसम पूर्वानुमान भविष्यवाणी की समीक्षा करने की जरूरत हो सकती है। यदि सब कुछ ठीक रहता है तो मौसम की गतिविधि बारिश ओडिशा, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना और गुजरात राज्यों को कवर करेगी। इसके अलावा कर्नाटक के कुछ हिस्सों और पश्चिमी राजस्थान के बाहरी हिस्सों में भी बारिश का असर हो सकता है। आमतौर पर दक्षिण पश्चिम मानसून 30 सितंबर तक गुजरात, पूर्वी राजस्थान और पश्चिम व उत्तर एमपी के बड़े हिस्सों से वापस चला जाता है, लेकिन इस बार यह अक्टूबर तक जारी रह सकता है। jharkhand में बारिश से राहत नहीं, कोल्हान में तीन दिन का येलो अलर्ट, कैसा रहेगा तेईस तक मौसम? jharkhand में अभी बारिश से राहत मिलने के आसार नहीं हैं। कोल्हान समेत पूरे राज्य में अभी बारिश का दौर जारी जारी रहेगा। इस बीच मौसम विभाग रांची केंद्र ने 23 सितंबर तक के लिए पूर्वानुमान जारी किया है। jharkhand में अभी बारिश से राहत मिलने के आसार नहीं हैं। कोल्हान समेत पूरे राज्य में अभी बारिश का दौर जारी जारी रहेगा। मौसम विभाग रांची केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार अभी jharkhand में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होगी। इस दौरान वज्रपात के साथ तेज हवा भी चलेगी। मौसम विभाग ने पाँच दिन का पूर्वानुमान जारी करते हुए बताया कि राज्य में 23 सितंबर तक कहीं कहीं हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। पूर्वानुमान के अनुसार 23 सितंबर तक रुक रुक कर कई जिलों में बारिश होगी। इसको लेकर 20, 21 और 22 सितंबर को येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान कोल्हान के तीनों जिलों पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और पश्चिम सिंहभूम में वज्रपात के साथ बारिश की संभावना है।
कल का मौसम, jharkhand में कमजोर पड़ा मानसून, जाने कैसा रहेगा कल का मौसम। jharkhand में मानसून की गतिविधि कमजोर रही। मानसून ट्रफ इस वक्त रांची से गुजर रहा है। इसका क्या असर होगा? jharkhand में इन जगहों पर हुई वर्षा। रांची से गुजर रहा मानसून ट्रफ। 20 सितंबर को रांची के आसमान में छाए रहेंगे बादल। jharkhand में पिछले 24 घंटे में मानसून की गतिविधि कमजोर रही। कहीं कहीं हल्के से मध्यम दर्जे की वर्षा हुई। सबसे अधिक वर्षा पूर्वी सिंहभूम जिले के बहरागोड़ा में हुई। सबसे अधिक उच्चतम तापमान गोड्डा जिले में और सबसे कम न्यूनतम तापमान रांची में रिकॉर्ड किया गया। भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी के रांची स्थित मौसम केंद्र ने ये जानकारी दी है। jharkhand में इन जगहों पर हुई वर्षा। रांची के मौसम केंद्र के प्रमुख अभिषेक आनंद ने प्रभात खबर प्रभात खबर डॉट कॉम को बताया कि पिछले 24 घंटे के दौरान बहरागोड़ा में 16.8 मिलीमीटर, बानो में 7.5 मिलीमीटर, बोकारो में 5.5 मिलीमीटर, लोहरदगा में 1.5 मिलीमीटर और हजारीबाग में 0.5 मिलीमीटर वर्षा हुई। jharkhand के किसी भी जिले में भारी या बहुत भारी वर्षा नहीं हुई। रांची से गुजर रहा मानसून ट्रफ। मौसम वैज्ञानिक ने बताया कि मानसून ट्रफ जैसलमेर, कोटा, सीधी, रांची, दीघा होते हुए बंगाल की खाड़ी की ओर जा रहा है। 20 सितंबर को jharkhand में कहीं कहीं हल्के से मध्यम दर्जे की वर्षा होने की संभावना है। अगले तीन माइनस चार दिनों में अधिकतम तापमान में कोई बड़ा बदलाव होगा, ऐसा कोई संकेत नहीं मिल रहा है। 20 सितंबर को रांची के आसमान में छाए रहेंगे बादल। मौसम वैज्ञानिक ने कहा कि राजधानी रांची में 20 सितंबर को आसमान में बादल छाए रहेंगे। गरज के साथ वर्षा होने की संभावना है। अधिकतम तापमान 32 डिग्री और न्यूनतम तापमान 23 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का अनुमान है। उन्होंने बताया कि jharkhand में मानसून के सीजन में 950.9 मिलीमीटर की बजाय अब तक 937.1 मिलीमीटर वर्षा हुई है। लातेहार, नेतरहाट में भारी बारिश के दौरान गिरे पेड़, उजड़े कई आशियाने। लातेहार, jharkhand के प्रसिद्ध पर्यटक स्थलों में से एक नेतरहाट में पिछले तीन दिनों से हो रही भारी बारिश लोगों के समक्ष बड़ी परेशानी और चुनौती लेकर आया। इस दौरान कई जगहों पर पेड़ गिरने, भूस्खलन जैसी घटनाओं के कारण आवागमन बाधित रहा। वहीं इस भारी बारिश में कई लोगों के आशियाने भी उजड़ गए। नेतरहाट स्थित लेबर क्वार्टर में बारिश के कारण 10 पॉइनन के पेड़ गिरे, जिसमें दीपक महली, मनोज महली, सुधीर नायक, शिवा महली, राहुल महली, प्रकाश बड़ाइक, महावीर नायक, संतोष महली का घर ध्वस्त हो गया। इस दौरान सभी घरों में लोग मौजूद थे। राहत की बात यह रही कि इस दौरान लोगों को शारीरिक क्षति नहीं हुई। हालांकि इस बारिश ने लोगों के सरसे का आशियाना छीन लिया, जिससे लोग प्लास्टिक तिरपाल लगाकर रहने को मजबूर है। वहीं बुधवार को मौसम खुलते ही स्थानीय लोगों के द्वारा राहत कार्य भी शुरू कर दिया गया है, जिसमें अगुवाई करते हुए समाजसेवी पूर्व पंचायत समिति सदस्य अजय कुमार के द्वारा अपनी जेसीबी लगाकर जगह जगह पर पेड़ झरिया हटाते हुए सफाई करने का, का कार्य किया जा रहा है। राष्ट्रपति कल आ रही रांची, दो दिनों के लिए बदली शहर की ट्रैफिक, देखें यहाँ। रांची, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू दो दिवसीय यात्रा पर 19 सितंबर को रांची आ रही है।
दो दिनों के दौरान वह विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल होंगी। इसके मद्देनजर रांची शहर की यातायात व्यवस्था में बदलाव किया गया है। 19 सितंबर की यातायात व्यवस्था। रांची में शाम पाँच बजे से शाम साढ़े आठ बजे तक सभी बड़ी छोटी मालवाहक वाहनों, बसों, सवारी वाहनों का प्रवेश परिचालन वर्जित रहेगा। आकस्मिक सेवा के वाहनों को छोड़कर रातू काठीटांड की ओर जाने वाले सभी वाहन शहर से कांके की ओर से रिंग रोड होते हुए गंतव्य स्थान तक जा सकते हैं। एच ई सी गेट से लेकर अरगोड़ा चौक, सहजानंद चौक, किशोरगंज चौक, न्यू मार्केट चौक, सूचना भवन चौक तक के मार्ग का उपयोग शाम पाँच बजे से आठ दशमलव तीन शून्य बजे तक कम से कम करें। आवश्यकतानुसार अन्य मार्गों को अल्प समय के लिए डायवर्ट और रोका जा जा सकता है। 20 सितंबर की यातायात व्यवस्था। रांची शहर में सुबह आठ बजे से साढ़े बारह बजे तक सभी बड़ी छोटी मालवाहक वाहनों, बसों, सवारी वाहनों का प्रवेश परिचालन वर्जित रहेगा। आकस्मिक सेवा के वाहनों को छोड़कर सुबह नौ बजे से बारह बजे तक अरगोड़ा चौक से कडरू पुल और कडरू पुल से मेकॉन चौक तक सभी प्रकार के वाहनों का प्रवेश वर्जित रहेगा। आकस्मिक सेवा के वाहनों को छोड़कर दुर्गा सोरेन चौक से लेकर रामपुर चौक रिंग रोड तक बड़ी वाहनों, बसों, सवारी वाहनों का प्रवेश परिचालन गर्जित रहेगा। कार्यक्रम में भाग लेने वाले वाहनों एवं आकस्मिक वाहनों को छोड़वार सुबह 10 बजे से दोपहर 3 बजे तक नामकुम चौक, सदाबहार चौक, घाघरा रोड होते हुए जैप एक कमांडेंट आवास चौक तक सभी प्रकार के वाहनों के प्रवेश परिचालन वर्जित रहेगा। आकस्मिक सेवा के वाहनों को छोड़कर जमशेदपुर बुंडू की ओर से आने वाली सभी प्रकार के वाहन रिंग रोड से दाहिने लेकर टाटी सिलवे होते हुए शहर में प्रवेश करेंगे। आकस्मिक सेवा के वाहनों को छोड़कर रांची शहर से जमशेदपुर की ओर जाने वाली सभी प्रकार के वाहन दुर्गा सोरेन चौक से दाहिने लेकर टाटी सिलवे होते हुए रिंग रोड के रास्ते अपने गंतव्य तक जाएंगी। आकस्मिक सेवा के वाहनों को छोड़कर खरसीदा गोपी एवं सदाबहार चौक के बीच बड़ी वाहनों, बसों एवं सवारी वाहनों का प्रवेश परिचालन वर्जित रहेगा। आवश्यकतानुसार अन्य मार्गों को अल्प समय के लिए डाइवर्ट और रोका जा सकता है।